हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? मैं आपका दोस्त पवन मोरल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC Adda 247 YouTube channel पर। उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे और तैयारी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। प्यारे साथियों, अगर आप लोगों का सपना है इस बार रेलवे में जाने का कि सर मैं रेलवे में जाना चाहता हूं, चाहे फिर वो ग्रुप डी की पोस्ट हो या फिर प्यारे साथी वो एएलपी की हो या फिर एएलपी मतलब असिस्टेंट लोको पायलट की हो या फिर प्यारे साथी वो टीटी की हो, अगर आप अपने सपनों को साकार करना चाहते हैं तो हमारी क्लास दोपहर एक बजे से लेकर तीन बजे तक चल रही है। एक बजे साइंस, डेढ़ बजे आपकी जीएस, दो बजे आपकी रीजनिंग और तीन ढाई बजे आपका मैथ होता है। तो प्यारे साथियों, जल्दी से एक बार क्लास में लाइव आ जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जिस बच्चे ने अभी तक भी हमारी क्लास को शेयर ना किया हो वो एक बार शेयर कर दीजिएगा। आज मैं आपसे एक बात और पूछने आया हूं प्यारे बच्चों कि अगर आप ये चाहते हैं कि आपका बिना पढ़े सिलेक्शन हो सकता है तो ये क्लास आपकी कल से बंद कर दी जाएगी। ये बात आप ध्यान रखिएगा, ये क्लास आपकी बंद कर दी जाएगी। अगर आपको लगता है कि तुम लोग पढ़ के जबरदस्ती भर्ती हो जाओगे, आपको कोई पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, तो फिर क्यों क्लास आपके लिए चला जाए, ये क्लास अब आपकी बंद कर दी जाएगी, ठीक है। लेकिन पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए ये क्लास चलती रहेगी, ना पढ़ने वाले उनके लिए तो बंद ही समझो। आपको बता दूं, जिस बच्चे ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब ना किया हो, पहले आरोही जी चैनल सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय से पहले मिलता रहे बच्चों, और आप अपनी तैयारी में चार चांद लगाते रहें। बातचीत मैं कम करता हूं, सीधे अपने मुद्दे पर आता हूं। और मुद्दा यह है कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कहता है बेटा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा आ, किस समिति का पदन अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होता है? बोलिए, बोलो भैया जल्दी से। वेरी गुड आफ्टरनून बच्चों, वेरी गुड आफ्टरनून, जल्दी बताइएगा। जया सक्सेना करिए, नहीं सर कंटिन्यू रखिए, नहीं कोई बेनिफिट नहीं है कंटिन्यू रखने में। जब आप लोग नहीं लगता कि पढ़ना जरूरी है तो मैं पढ़कर सिलेक्शन लोगे तुम, तो मुझे लग रहा है कि आप लोग बिना पढ़े सिलेक्शन हो सकता है आपको, अगर ये लगता हो तो मैं अभी आपको बता दूं बिना पढ़े सिलेक्शन नहीं होगा बच्चों, ये बात आप ध्यान रखो, बिना पढ़े सिलेक्शन नहीं होगा, ये बात आप ध्यान रखना। अगर आप लोग इतने ही बड़े सुपर हीरो हैं कि सब कुछ तुम्हारा क्लियर हो चुका है, तो एक सवाल आपसे पूछा है, इसका जवाब दे दो। एक सवाल मैंने आपसे पूछा है, आप मुझे इस प्रश्न का जवाब दे दो। आप में से एक या दो ही बच्चा ऐसा होगा जो इस प्रश्न का सही जवाब दे पाएगा, सिर्फ एक या दो ही बच्चा। देखो मेरे प्यारे साथियों, आपको बता दूं वो समिति होती है आपकी कौन सी, रूल्स कमेटी होती है। अगला देखिए, अगर मैं अगला सवाल बताऊं, यह विधेयक धन विधेयक है, दिस इज मनी बिल, यह कौन डिसाइड करता है, हु डिसाइडेड, कौन डिसाइड करता है कि यह मनी बिल है या नहीं है। सौम्य रंजन जी कहते हैं जी कि हम नए स्टूडेंट हैं, ठीक है, आपका स्वागत है। अब मुझे ये बताओ कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये कौन सर्टिफाई करता है, जरा बताइए बच्चों, कौन डिसाइड करता है, एक तरीके से ये बताना है आपको।
कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं? देखो सबसे पहले मैं तीन सवाल लिखूंगा यहाँ पे। धन विधेयक का अगर आपसे पूछे आर्टिकल क्या है, अगर आपसे पूछे धन विधेयक का आर्टिकल क्या है तो आप बताएंगे आर्टिकल नंबर 110। आर्टिकल क्या आ जाएगा 110। अगर आपसे पूछे कि कौन सर्टिफाई करता है तो सर्टिफाई करने का काम लोकसभा अध्यक्ष का होता है। अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल क्या कहता है बेटा, संसद के दोनों संयुक्त अधिवेशन को कौन बुलाता है? ये सवाल कई बार पेपर में आ चुका है कि जो हमारा ज्वाइंट सेशन होता है उस ज्वाइंट सेशन को बुलाने का काम कौन करता है। आपको लगता है कि आप लोग बिना पढ़े सेलेक्टेड हो सकते हैं तो as your choice, as your wish आप जा सकते हैं, घर पर बैठ के पढ़ सकते हैं। लेकिन यहाँ अगर मेरी क्लास में आप आए हो तो इनका जवाब आपको देना होगा, नहीं पता तो समझना होगा। सवाल क्या पूछा है? सवाल ये है दोस्तों, दोनों बैठकों को, दोनों अधिवेशन जो होते हैं, संयुक्त अधिवेशन हुआ या कोई और अधिवेशन होता है, जैसे कि अगर मैं बात करूं संयुक्त अधिवेशन को बुलाता कौन है, तो बुलाने का काम कौन करता है बेटा? बुलाने का काम करते हैं राष्ट्रपति। लेकिन अगर पूछे अध्यक्षता कौन करता है तो अध्यक्षता करते हैं लोकसभा अध्यक्ष। आर्टिकल पूछे तो आर्टिकल नंबर 108। पूछे कितनी बार बुलाया गया, तीन बार बुलाया गया है। पहली बार 1961 में, दूसरी बार 78 में और तीसरी बार 2002 में। ये भी तीनों पॉइंट आप लिख सकते हैं नोट करके। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा बच्चों, बताइएगा। आपको बताना है प्रथम स्पीकर जिसके खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया हो वह कौन थे? बलराम जाखड़, के एल सॉरी के एस हेगड़े, जीवी मावलंकर या सरदार हुकम सिंह? बताइएगा कौन थे। आपकी अगर तैयारी अच्छी चल रही है तो इनका जवाब दो ताकि पता लगे कि हाँ भाई लड़कों की तैयारी अच्छी चल रही है। तो प्यारे साथियों अगर मैं बात करूं तो वो कौन थे? ये थे आपके हेगड़े साहब। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है लोकसभा महासचिव जो लोकसभा सचिवालय का प्रमुख होता है वह किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है? बोलिए, वह किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है, ये आपको बताना है। लोकसभा महासचिव जो लोकसभा सचिवालय का प्रमुख होता है वह किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है? तो आप बताएंगे मेरे प्यारे साथियों, वह स्पीकर यानी कि अध्यक्ष के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। किसके द्वारा? अध्यक्ष के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। अगला देखो, लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? लोकसभा के who was the first deputy speaker of Lok Sabha? आपको डिप्टी स्पीकर बताना है लोकसभा का कौन था। देखिए अगर आपसे स्पीकर पूछता हो, पहला स्पीकर, फर्स्ट स्पीकर, अगर आपसे ये पूछे फर्स्ट स्पीकर ऑफ लोकसभा, तब आपका जवाब आएगा जीवी मावलंकर। क्या आएगा बेटा? जीवी मावलंकर आएगा तब तो जवाब। लेकिन अगर आपसे पूछे आ, मेरे प्यारे बच्चों who was the first deputy speaker of Lok Sabha, तब आपका जवाब आएगा अनंत स्वयं आयंगर जी। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन लोकसभा का नेतृत्व करता है? निम्नलिखित में से कौन लोकसभा का नेतृत्व करता है, ये आपको बताना है। देखिए अगर लोकसभा के नेतृत्व की बात आएगी, सर वेबसाइट नहीं चल रही है एसएससी की, तो मैं क्या करूं दोस्तों? आपसे मैंने हाथ जोड़ जोड़ के बोला था कि बच्चों फॉर्म भर दो, फॉर्म भर दो, फॉर्म भर दो यार। 6 दिसंबर से तुमसे कहता आ रहा हूं, आज 4 जनवरी हो गई है और तुम मुझसे आज आके बोल रहे हो कि गुरुजी साइट नहीं चल रही है। इसमें मेरा क्या कसूर है बच्चों? मैंने कितनी बार तुमसे कहा भर दो फॉर्म, भर दो फॉर्म, भर दो फॉर्म, आज तुम कह रहे हो कि मेरा फॉर्म नहीं भर पा रहा है। कोई बात नहीं दोस्तों, ये कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। अब आप लोगों को तो सॉरी यार, लोकसभा का नेतृत्व, सॉरी नेतृत्व अगर पूछ रहा है तो नेतृत्व प्रधानमंत्री, अगर आपसे पूछे लोकसभा अध्यक्ष, नेतृत्व यानी कि एक तरीके से ये भी कह सकता है बहुमत दल का नेता, बहुमत दल का नेता किसे कहा जाता है ये भी आपसे कह सकता है। तो भैया बहुमत दल का नेता भी आपके प्रधानमंत्री महोदय ही होते हैं। अगला सवाल देखो, अगला सवाल है संघीय मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? संघीय मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? बोलो भैया, संघीय मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है दोस्तों? तो ये होता है प्रधानमंत्री महोदय। अगला देखिए, अगला क्या है बच्चों, प्रधानमंत्री को उसके पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है? चलिए प्रधानमंत्री को, अच्छा एक बात बताओ बच्चा, अगर आप लोग किसी राज्य का मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, देखो दोस्तों अगर आप में से कोई बच्चा किसी राज्य के मुख्यमंत्री बनना चाहते हो तो एज कितनी होनी चाहिए? आप भारत के प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं तो आपकी एज कितनी होनी चाहिए, ये भी सवाल पूछा गया है, ये भी सवाल पूछा गया है। तो बच्चों आपको बता दूं, अगर प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं तो उम्र 25 साल और यहां भी 25 साल होती है, मतलब राज्य का मुख्यमंत्री और देश का प्रधानमंत्री बनने के लिए एज आपकी 25 साल होती है। बेटा एएलपी की क्लास चल रही है, चल रही है एएलपी क्लास। चलिए, तो गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाते हैं बच्चों? राष्ट्रपति महोदय। अगला देखिए, भारत के प्रधानमंत्री, ये तो सब बता देंगे गुरुजी क्या होता है। अगला देखो, अमीरों की तुलना में गरीब बचत कर लेते हैं, अमीरों की तुलना में गरीब लोग बचत कर लेते हैं, इसका मतलब क्या होता है? अमीरों की तुलना में गरीब लोग बचत कर लेते हैं। अब देखो मैं यहाँ पे एग्जांपल दूंगा, एक अमीर बाप का बेटा, एक अमीर बाप का बेटा, एक गरीब बाप का बेटा, इन दोनों में फर्क देखना बेटा। इस अमीर बाप के बेटे को एक एक्सपेरिमेंट करने के लिए इसके पिता ने इन्हें 500 रुपए दिए। कितने रुपए दिए? 500 रुपए दिए। इस बच्चे को भी 500 रुपए दिए गए। ये गरीब का बालक था। ये जब एक दुकान पे पहुंचा और वहां जाके पूछता है कि भाई साहब आलू कितने रुपए किलो हैं, आलू कितने रुपए किलो हैं? तो उसने कहा पच्चीस रुपए किलो हैं। तो इसने क्या कहा, चल ठीक है तीन किलो डाल दे, चल तीन किलो डाल दे। ये जो गरीब का बच्चा था ये गया, इसने कहा आलू कितने रुपए किलो है? उसने कहा पच्चीस रुपए किलो है। तो इस बच्चे ने क्या कहा, नहीं आप गलत बोल रहे हो, पच्चीस रुपए किलो नहीं है, पिछले वाला तो बीस रुपए किलो दे रहा है, पिछले रुपए वाला तो पिछले वाला तो बीस रुपए किलो दे रहा है, इसका मतलब ये बीस रुपए किलो ले लेगा और बेटा इसने यहाँ पे पांच रुपए की बचत कर ली। तो इसलिए गरीब बचा सकता है, क्यों? क्योंकि मेरे प्यारे साथियों वह अपनी आय के अपेक्षाकृत छोटे हिस्से को। अगला देखिए, अगला पॉइंट क्या, भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल कौन सा? ये कौन है? फनी वीडियो मैन। मैंने आज तक किसी को ब्लॉक नहीं किया, लेकिन मैं आपको ब्लॉक कर रहा हूं, मैं आपको ब्लॉक कर रहा हूं दोस्त। आज मैंने आज तक किसी को ब्लॉक नहीं किया है, लेकिन पहली बार मैं दुखी होकर आपके कमेंट्स देखकर, बेवकूफी वाले भद्दे कमेंट्स देखकर आपको ब्लॉक कर रहा हूं और कर दिया है आपको ब्लॉक। सवाल बताइए, भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल क्षेत्र कौन सा है? तो मैं बात करूं प्यारे साथियों, वो है इनका आपका मुंबई अपतट क्षेत्र। ठीक है, अगला देखिए, अगला सवाल क्या है, वाणिज्यिक पत्रिका प्रकाशन कहां से होता है? नई दिल्ली से, कोलकाता से, न्यूयॉर्क से, मुंबई से। कहां से प्रकाशन होता है बच्चों? आप बताएंगे कि गुरुजी उनका प्रकाशन होता है मुंबई से। कहां से होता है? मुंबई से। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली किससे संबंधित थी? सार्वजनिक वितरण प्रणाली किससे संबंधित थी? चलिए सार्वजनिक, और हाँ ये वादा रहा, कल से मैं पढ़ाने नहीं आऊंगा, कल से नहीं पढ़ाऊंगा। तुम लोग अगर नहीं पढ़ना चाहते हो तो मैं नहीं पढ़ाऊंगा, आपसे वादा रहा। अगर आप लोगों को लगता है कि तुम्हें नहीं पढ़ना तो मत पढ़िए, हम क्यों आपके टाइम वेस्ट करेंगे बच्चों, आप लोग चलिएगा। ये आपका वेणुगोपाल समिति। अगला देखो, अगला है औद्योगिक रुग्णता किससे संबंधित है? तो ये थी आपकी कौन सी बेटा बेटा, दोनों समितियों संबंधित थी। अगला देखो, आबिद हुसैन समिति किस मंत्रालय द्वारा गठित की गई थी? अब मैंने एक सवाल आपसे पूछा है क्या कि आबिद हुसैन समिति किस मंत्रालय द्वारा गठित की गई थी? ये मंत्रालय बताओ भैया, कौन सा मंत्रालय था वो, बोलना जरा। आपको एक बात बतानी है मेरे प्यारे साथियों कि आबिद हुसैन जो समिति थी वो किस मंत्रालय द्वारा गठित की गई थी? तो आप बताएंगे गुरुजी उद्योग मंत्रालय के द्वारा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा, भारतीय संविधान में एकल नागरिकता कहां से ली गई है? भारतीय संविधान में एकल नागरिकता कहां से ली गई है, बोलो जरा। आप इतने होशियार हो गए हो तो मैं किसी टीचर की अब आवश्यकता नहीं है, आप खुद पढ़ सकते हो। चलिए आपको बताना है कि हम लोगों ने एकल नागरिकता कहां से ली है।
देखो भैया, अगर एकल नागरिकता की बात आ जाए तो हमने ब्रिटेन से लिया है एकल नागरिकता को, हमने क्या लिया है? एकल नागरिकता को। हमने लिया है संसदीय सरकार को। क्या लिया है दोस्तों? संसदीय सरकार को लिया है। आयरलैंड की बात करूं तो डीपीएसपी को लिया है। अमेरिका की बात करूं तो फंडामेंटल राइट को लिया है, जुडिशियल रिव्यू लिया है, वाइस प्रेसिडेंट लिया है। ये सारे पॉइंट लिख लो बेटवा, सारे पॉइंट लिख लीजिएगा, आंसर ये आ जाएगा बेटा। अगला सवाल देखो, अगला क्या कहता है? एल के झा समिति का संबंध किससे है? एल के झा समिति का संबंध किससे है बच्चों? तो ये है आपका मेरे प्यारे साथियों एम ए एन वेट। अगला देखिए, प्रथम योजना आयोग के उपाध्यक्ष कौन थे? बेटा शुभम, वो अलग वैकेंसी आएंगी, इंक्लूड नहीं होंगी उसमें, अलग वैकेंसी आएंगी, अलग आएंगी। प्रथम योजना आयोग के उपाध्यक्ष कौन थे? तो सबसे पहले तो आप ये सुनो, योजना आयोग की स्थापना कब हुई? अगर मैं योजना आयोग की बात करूं तो 15 मार्च 1950 को इसकी स्थापना हुई। कब हुई? 15 मार्च 1950 को उसकी स्थापना हुई। अगर प्रथम अध्यक्ष पूछे, अगर प्रथम अध्यक्ष पूछे तो अध्यक्ष बेटा ध्यान रखना पीएम होते हैं, तो पंडित नेहरू जी इसके प्रथम अध्यक्ष हो गए। अगर उपाध्यक्ष की बात करें तो गुलजारी लाल नंदा जी थे। कौन थे लाडलो? गुलजारी लाल नंदा थे। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, गुड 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 गुड। अगला पॉइंट देखो, और हाँ ये भी बात सुन लीजिएगा, जो ये आपका योजना आयोग था इसे समाप्त कर दिया गया। कब की बात है? 1 जनवरी 2015 को इसे समाप्त कर दिया गया है और इसके स्थान पर एक नया आयोग बना दिया गया, नीति आयोग। कौन सा आयोग बना दिया गया बेटुआ? नीति आयोग बना दिया गया है। अगला सवाल देखो, अरे यार क्या सवाल भेरा भैया, गलत है ये, ठीक है। अगला सवाल देखो, किस वर्ष विदेशी विनिमय, ये एक मिनट में हटा रहा हूं, ये उन्नीस सौ निन्यानवे वाले को हटा रहा हूं। ये देखिए, जगदीशपुर के राजा कौन थे? जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो रही थी, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की अगर मैं बात करूं, ये 1857 का जो रिवोल्ट जो कि आपके मेरठ से शुरू हुआ, इस मेरठ की क्रांति से शुरू हुई बेटा ये, तो एक जगह पड़ती है जगदीशपुर, और जगदीशपुर कहाँ पड़ता है? तो जगदीशपुर पड़ता है बिहार में। कहाँ पड़ता है? बिहार में। तो सबसे बुजुर्ग व्यक्ति, सबसे बुजुर्ग व्यक्ति इस आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे, जिनका नाम था कुंवर सिंह। जिनका नाम क्या था बच्चों? कुंवर सिंह। अगला सवाल देखिए, सवाल है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय बिहार किसने, अरे यार ये तो वही आ गया ना, या तो तुम बिहार कह लो या फिर प्यारे बच्चों यहाँ पे जगदीशपुर कह लो, या तो यहाँ बिहार कह लो या फिर यहाँ जगदीशपुर कह लो, बात तो एक ही है कि बिहार के जगदीशपुर से कर रहे थे कुंवर सिंह, सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे। अगला देखो, गडकरी विद्रोह को मुद्रा केंद्र क्या था? गडकरी जो विद्रोह चल रहा था उसका मुख्य केंद्र क्या था? बिहार शरीफ, सिलहट, सूरत या कोल्हापुर। तो बबुआ अगर तुमको ना पता हो लिख लीजिएगा कि गुरुजी वो थे कोल्हापुर। क्या था भैया? कोल्हापुर। अगला सवाल देखो, रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या हुआ करता था?
रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या हुआ करता था? अगर मैं रानी लक्ष्मीबाई की बात करूं तो पहले ये सुनो, रानी लक्ष्मीबाई कहां से लड़ रही थी? तो आप सभी जानते हैं झांसी से लड़ रही थी, यानी कि झांसी से नेतृत्व कर रही थी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का। इनका नाम हुआ करता था मणिकर्णिका। और रानी लक्ष्मीबाई के बारे में जो सबसे ज्यादा लिखा है वो सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखा है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखो दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में आपको बताना है सबसे पहला बलिदान किसने दिया था। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसमें सबसे पहला बलिदान किसका था, ये आपको बताने हैं। अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था इसमें सबसे पहला बलिदान किसने दिया था? तो आपको बता दूं भैया, सबसे पहला बलिदान दिया गया था मंगल पांडे जी के द्वारा। क्यों? मंगल पांडे ने 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन के दिन, 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन के दिन अपने दो अफसर को गोली मार दी, अपने दो अफसरों को गोली मार दी, अफसरों को गोली मार दी मेरे प्यारे बच्चों। और 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन के दिन इन्हें क्या कर दिया जाता है बिटवा, इन्हें फांसी की सजा दे दी जाती है। क्या फांसी की सजा दे दी जाती है? यह सुनते रहिएगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह आया ढूंढता हुआ, बोलो भैया, बिरसा मुंडा का कार्यक्षेत्र कौन सा था? तो बिरसा मुंडा का अगर क्षेत्र की बात करूं तो प्यारे साथियों वो रांची था। अगला देखो, अगला था अखिल भारतीय किसान सभा की प्रथम आयोजना, सॉरी प्रथम योजना कहां पर स्थापित हुई थी? प्रथम सभा कहां पर आयोजित की गई थी? अखिल भारतीय किसान यूनियन। जैसे कि आपको पता है सर जी, वो तो हुई थी आपके लखनऊ में। और किसान दिवस की अगर बात करें तो किसान दिवस अभी आपका गया है कुछ दिन पहले ही, मतलब आठ चार बारह दिन पहले ही, तेईस दिसंबर के दिन, तेईस दिसंबर के दिन हम लोग किसान दिवस भी सेलिब्रेट करते हैं। ये भी आप नोट करके लिख लीजिएगा। अगला सवाल देखो, अगला सवाल है किसने नारा दिया था मानव के लिए एक धर्म एक जाति एक ईश्वर? ये किसने कहा था? एक ईश्वर होना चाहिए, एक धर्म होना चाहिए, एक जाति होना चाहिए, ये किसने कहा था बच्चों? तो ये कहा था आपका नायकर जी ने। किसने कहा था? या नारायण सॉरी नारायण गुरु जी ने। अगला देखो भैया, बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व कौन कर रहे थे? बारदोली सत्याग्रह का जो आंदोलन कर रहे थे वो सरदार वल्लभ भाई पटेल कर रहे थे। कौन कर रहे थे दोस्तों? सरदार वल्लभ भाई पटेल कर रहे थे। और ये जो सरदार का टाइटल दिया गया ये महिलाओं के द्वारा दिया गया था, ये महिलाओं के द्वारा दिया गया टाइटल है जो किसको मिला है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को मिला है। आज का लास्ट सवाल देख लो बच्चों, लास्ट सवाल क्या है? ज्योतिबा फूले ने किसकी स्थापना की थी? निम्नलिखित में से किसकी स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी? बोलो।
निम्नलिखित में से किसकी स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी? बोलो। अगर मैं आपसे पूछूं किसकी स्थापना की गई थी, तो भैया ये की गई थी सत्य शोधक समाज की स्थापना। किसकी? सत्य शोधक समाज की स्थापना। अगला सवाल देखिए, क्रिकेट में प्रयुक्त गेंद का वजन कितना होता है? तुम कहोगे गुरुजी हमने क्या क्रिकेट खेला है? ए बबुआ, क्रिकेट की पिच की लंबाई, भारत का पहला cricket world cup, T twenty world cup, पहला किसने जीता, पहला वर्ल्ड कप कहाँ हुआ, किसने जीता, ये सारे सवाल पेपर में आते हैं। ठीक है भैया, चलिए अगला देखिए। अगला सवाल है, फुटबॉल में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? फुटबॉल में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? बोलो जरा, फुटबॉल में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? तो लिख लीजिएगा गुरुवर, ये होती है आपकी सात पॉइंट तीन दो मीटर। आज का लास्ट सवाल देखो, हॉकी के मैदान में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? हॉकी के मैदान में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है ये बताओ जरा। हॉकी के मैदान में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है, ये तुम्हारे लिए होमवर्क है। अब ये बताओ मेरे प्यारे साथियों, जो बच्चा रेलवे के बैच में जुड़ना चाहता है, आज लास्ट दिन है, महापैक चल रहा है, आज लास्ट दिन है मेरे प्यारे बच्चों, महापैक पर डबल वैलिडिटी है आज लास्ट। फिर मत कहना गुरुजी बताया नहीं था। आज महापैक पर क्या है, डबल वैलिडिटी। अगर आप चाहते हो कि पवन सर से हमें थ्योरी पढ़नी है, हमें पवन सर के साथ जुड़कर पढ़ना है, तो बेटा आप पढ़ सकते हो। आपको कुछ नहीं करना, गूगल पे जाओ, Adda247 लिखो, गूगल पे जाओ Adda247 लिखो, हमारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। जैसे ही वेबसाइट ओपन करते हैं तो यहाँ देखो ऑल कोर्स लिखा है, सेलेक्ट करो, रेलवे पर आ जाओ और रेलवे का महापैक अभी भी डबल वैलिडिटी पर चल रहा है। रेलवे का महापैक डबल वैलिडिटी पर चल रहा है, जो कि आज रात 12 बजे तक चलेगा। 12 बजे ये महापैक की डबल वैलिडिटी खत्म हो जाएगी। फिर मत कहना कि पवन सर आपने हमें बताया नहीं था। फिर सुन लो, महापैक की डबल वैलिडिटी शाम रात 12 बजे खत्म हो जाएगी। ये रहा बेटा महापैक। इस महापैक को मैं लेने के लिए आपसे क्यों बोल रहा हूं, पहले तो उसका कारण बताऊंगा। आपको यहाँ कोड लगाना होगा वाई तीन सौ सड़सठ, वाई थ्री सिक्स सेवन। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे तो तुरंत ग्यारह सौ तीन रुपए में मिल जाएगा। देखो इस महापैक की खासियत, महापैक की खासियत देखो बच्चा, मैं आपसे क्यों बोल रहा हूं कि तुम्हें ये महापैक लेना चाहिए। देखो भैया, इस महापैक में 5219 आपको रिकॉर्डेड वीडियो मिलेंगी, जिसमें जीएस के पांच टीचर, रीजनिंग के आपको पांच टीचर, मैथ के आपको पांच टीचर, और आपका मेरे प्यारे साथियों ये सब कुछ आपको यहाँ पे कवर मिल जाएगा। साइंस के स्पेशल दो टीचर आपको मिल जाएंगे, तेरह सौ पैंतालीस टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएंगी। और प्यारे बच्चों आपको बता दूं पांच सौ घंटे की लाइव क्लास, चार सौ चौरानवे ई बुक। अगर आप आज ही ज्वाइन करते हैं तो आपको ये दो साल के लिए मिलेगा। अगर आप कोड लगाते हो वाई तीन सौ सड़सठ तो बिटवा आपको ये महापैक एक साल के लिए नहीं दो साल के लिए मिलेगा।
समझ रहे हो ना? दो साल के लिए आपको मिलेगा। मर्जी तुम्हारी है, परचेज करना ना करना, मेरा कर्तव्य था आपको बताना, मैंने इंफॉर्मेशन आपको दे दी। सभी प्यारे बच्चे इसको आज परचेज कर लें। कोड फिर से बता दूं, वाई तीन सौ सड़सठ, वाई थ्री सिक्स सेवन। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।